रूस यूक्रेन युद्धा को छईटों महीन आपुगेओ, हतियार सकिदे गए पसी रूस द्वारा S-300 मिसाल प्रहार सेप्टेमबर सम्ममा दोशेडी छेत्र खेशन लाइपना कपजागरने यूक्रेनी अधिकारी को भविश्यवाणी प्रमुख बंदरगा हाहरु मा थाप रूशी हवाई आक्रमण भए, ब्लैक सी होदै अन्न नेरियार गरने सम्जोता रोखीने यूक्रेन को च्रेतावनी रूशी बिदेश मंत्री सर्गेई लावरूब और अब लीग को समर्थन जुटाउना अफ्रिका का विविन देश को भवन मानिसकी इजिप्ट र कॉंगो जाने यूक्रेन ले रूशी से नालाई सके सम्मध हीरे शेती पुडियाउना सब्दो प्रयास जारी राखने सहर डराओने छाईना जलन्सकी यूक्रेन बिरुदा रूश को युद्धा यूरोप को एकता बिरुदा को युद्धा हो जर्मन चांसलर यूरोपेन यूनेन मा जंड़े 5 लाख यूक्रेनी बालबाली का बिदयाली जान थाली रूश को आक्रमड बाट कम्तीमा अठार जना श्वास्त कर्मी कम्रितिव 900 स्वास्तिय संस्था हरू धवस्त यूक्रेनी श्वास्ति मंत्राले पुर्वी यूक्रेन को डोनबास श्यत्रमा दुई अमेरिकी साइथ एक कैनेडियन नागरी कम्रितिव भाय को कैनेडियन विदेस मंत्राले को पुष्टी बिलायती प्रधान मंत्री बोरिश जोनसन ले करे यूक्रेनी सहिनी खरूसंगा तालीम चार्शे यूक्रेनी सहिनी खरूसंगा भेट यूक्रेन को गुप्तचर श्रांस्ता जी यू आर का प्रमुख जेनरल किरिल बुदा नोव ले भने इरान मा देखे का पुठी नककली हुन ओडे शामा यूक्रेन को सहिनी सम्रसना धोस्त पारे को रूस को दावी आक्रमण बात्र गौस्पी डुंगा धोस्त भायको यूक्रेन को भनाई ब्लैक सी बंदर कहा ओडे शामा भायको आक्रमण मा रूस को फुने समंदर न भायको रूसली अंकारालाई बतायको तुर्किये का रख्षया मंत्रिक महाई फ्रांसली उर्जा बज़त गर्ना आवेस जारी गर्ने बातानु पुलित पर्शल हरूली आफना धोखारू बंदर आखनु पर्ने बिहाना को समयमा बिग्यापन हरू निशेद गर्ने रूसे सिनाले डोनेर्सक चेत्रको बाख्मूट सहर मा आकरमणको बात तो यार भःज़ायको छप युक्रेनी सिना डोनेर्सक सहर बात पचास किलोमिटर उत्तरपुर्वा मा रहेको वुह लेहरिस्ट का पावर प्लांट को वरपरा को शेत्रलाई नियंतर्ण मा लिना रूसक प्रयास जारी युक्रेन का सचस्त्र सिना का 92 सदर्शलाई रूसले लगायो मानपता बिरुद्ध को अफराद को अभियोग युक्रेन मा शेती भाय का हजारों लडाको सवारिशादन अरो निकालन रमर्मर्मर्गर्न रूसको संगर्ष्र जारी बिलाकी रक्ष्या मंत्राले अच्छिल 24 गंटा मा 26 जना रूसी सनाका संएक मार्ये को युक्रेन को स्थेना को दावी युद्ध को अंतियों गर्ने प्रयासमा युक्रेन भमर्मर्मर्गर्न आपको इच्छु क्राहे को फ्रांसेस को भनाई